नवरातरे आ रहे हैं, सोचा आपके साथ चांदी की मूर्ती को साफ करने का तरीकर शेर करूँ, आप सभी को नवरातर की हारदिक शुक्काम नाएं नमस्कार, निर्मा स्मार्ट किचन में आपका स्वागत है, ये देखिए बिल्कुल नए जैसी चमक्ति हो हमारी शेरा वाली माता की मूर्ती, ऐसा लग रहा है कि जैसे हम अभी इसे बजार से लेकर आए हैं, लेकिन पहले ये माता की मूर्ती ऐसी नहीं थी, ये इस तरह हो गया है, क्योंकि हम रोज पूज़ा करते हैं, दिया जलाते हैं, धूबत्ति करते हैं, कपूर जलाते हैं, रोली चंदल लगाते हैं, तो इससे मूर्ती का यानि चांधी का कलर हो जाता है, यानि उस पर शिकनाई और डस्त जंग जाती हैं, आज हम मात्र हम 2 रुपे में चांदी की मूर्ती को साफ करेंगे, हम इसमें कोई भी केमिकल का यूज नहीं करेंगे, और ना ही इस मूर्ती को हम खौलते पानी में उबा लेंगे, क्योंकि माता की मूर्ती के साथ हमारी आस्था और श्रद्धा जुड़ी होती है, ये देखिए कॉल गेट टूथ पावडर का यूज करेंगे, ये ऐसानी से मार्केट में मिल जाता है, आप इसे ओनलाइन भी widget कर सकते हैं, हम माता की मूर्ती को साफ करने के लिए सिर्फ पावडर का ही यूज नहीं करना है, इसमें हमें कॉल गेट पैस्ट का यूज नहीं करना है, सब से पहले माता की मूर्ति के फूड़े साहा पाउडर डाले। पाउडर थोड़ाद रकम लग रहा है। और डाल देते हैं क्योंकि मاتा की मुर्ति तूप दीप की चिकन हर्ट से काफी गंदी हो चुकी है। अब इसमें कुछ ड्रॉप से पानी के डाल कर एक पेस्ट बनाना है अब इस पेस्ट को हम माता की मूर्ति पर लगाने के लिए एक पेंटिंग वाले ब्रश का यूज गया है ये मेरे पास चोड़ा पेंटिंग का ब्रश था आप गॉल वाला ब्रश भी यूज कर सकते हैं नहीं में इसमें गरम पानी यूज किया है नहीं किसी केमीकल का यूज किया है सिर्फ एक चमच कॉलगेट पाउडर से हम इसको मूर्ति को साफ करेंगे ब्रश की हेल्प से पेस्ट इसलिए लगाते हैं ताकि मूर्ति में जो डिजाइन बना हुआ है बारिक-बारिक धारिय अब इस पेस्ट को 10-15 मिंट सूखने के लिए छोड़ देते हैं 15 मिंट के बाद माता की मूर्ति को देखते हैं देखिए पेस्ट सूख गया है अगर आप मेरे चैनल पढ़ना है और अभी तक आप मेरा यूट्यूब चैनल निर्मस्मार्ट कीचन सब्सक्राइब नहीं किय माता की मूर्ति हमें हलके हाथों से रगणा है क्योंकि चांदी की जो यह दखिए त्रिशूल दिख रहे है बिल्कुल हलका होता है जड़ हम रगणे तो इसमें क्रेकेज पढ़ सकते हैं इसलिए हलके हाथों से रगणे अभी तो ये कुछ नहीं चमक रही है बहुत आप मार्किट से खरीद कर लाते हैं मेरा विश्वास मानिए कोई गल तरीके का है का आपके साथ नहीं शेयर करती हूं जो तरीके मैं घर पर यूज करती हूं वही तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूं आगे पीछे से पूरा मैंने दुर्गा माता की मूर्ति को साफ कर लिय ग्रे जर को गया है आप हाथों में देख सकते हैं यानी मुर्ति पर मुर्ति पर ज Profess इसे में लिए इसे की मुर्ति की बाजार换 को पाउडर से घाल जबिए कमें दोना दालने के बाद हाथों की उंगलियों से रब करें मुर्ति ही अंचेक करें रब ब abnorm neglect कादृ मुर्ती का भए रख रखते हुए हमें रव करना हैं कि हम आपने भगवान को चमका रहे हैं उनको साफ कर रहे हैं खुश मन से भगवान की सेवा करे तो मन का भाव बहुत इंपोर्टन्ट होता है एक माता की मुर्ति को एक साफ कपड़े से फौंश देते हैं यह मेरे मंदिर का कपड़ा है पानी को पौँचना बहुत जुरोरी होता है क्योंकि पानी और हावा कि संपर्क में आने से चाण्दी कि मूर्ति का कलर्ण हो जाता है अच्छी तरह से पानी को सिंगासन hai बिल्कुल ड्रै करना है माता की मूर्ति को को उनके सिंगासन पर भिठाते हैं देखिए मूर्ति क्पाकी साफ किया यह यह कॉल गिट पाउडर आप घर में मूर्ति आंए और मिंटों में चांदी पुजा के बरतन और मूर्तियां मिंटों में साफ कर सकते हैं आपको बजार से साफ करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कैसा लगा आपको ये तरीका कॉमेट करके बताएं उमीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी क्योंकि मैं इस तरह की यूसफुल वीडियो लाती रहती हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ थैंक यू बाई बाई